इस्राइल हमास युद्ध के बीच गाजा के रफा शहर में अब इस्राइली फौज और हमास के बीच आरपार की लड़ाई शुरू हो गई है। I.D.F. का कहना है कि रफा में हमास की कम से कम शार बटालियनों ने बसेरा बना रखा है जिने उखार फेकने के बाद ही वो रफा से वापस लौटेगी। लेकिन हमास की शैन निशाखा अलकासिम ब्रिगेट्स और अलकुद्स ब्रिगेट्स रफा के भीतर ही IDF की कबर खोदने में लगे हुए हैं और इसी कड़ी में अलकासिम के लड़ाके ने गाजा में अल जैतौन में IDF पर एंटी परसनल गोले दागे हैं अलकासिम ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें साफ दिख रहा है कि दूर से IDF के कुछ जवान चुनते हुए नजर आ रहे हैं और इन पर अलकासिम के लड़ाके खात लगाकर दनादन एक साथ गोले दाग दिते हैं जिसमें जोरदार धमाका होता है अलकासिम का दावा है कि इस थमाके में IDF के तीनों जवानों का काम तमाब हो गया और एक ऐसा ही हमला पूरवी रफा में हुआ है यहां पर अलकासिम के लड़ाकों ने IDF के कुछ जवानों पर पहले नुशाना साधा और उसके बाद उन पर फाइरिंग कर दी IDF के यह जवान एक बिल्डिंग में पोजिशन लिये हुए थे और IDF का एक जवान नीचे कुछ खाने पीने की चीज़ें लेकर आगे की तरफ बढ़ता हुआ आता है और तभी उन से अनिकों पर हमला हो जाता है इस वीडियो में अल-कासिम का एक लड़ाका जमीन के नीचे से IDF के एक टैंक पर रॉकेट लॉंचर से हमला कर देता है इसके बाद अल-जैतान के अल-तकदीम एकसिस में अल-कुट्स बिगेट्स के लड़ाके IDF के सरने बहानों पर बंबारी करते हैं इस दोरान IDF और अल-कुट्स की भीशड़ जंग होती है अल-कुट्स ने इस लड़ाई का एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें IDF के कुछ टैंक नजर आते हैं जिन पर अल-कुट्स का लड़ाका एक खंडहर पड़ी इमारत में घुसकर रॉकेट लॉंचर दाग देता है और जैसे ही ये रॉकेट IDF के टैंक पर गिरता है वैसे ही बहुत बड़ा धमाका हो जाता है इसके बाद अल-कुट्स का एक लड़ाका IDF की तरफ दना दन रॉकेट दागता हुआ दिख रहा है और इस हमले के बाद हमास ने रफा के जवालिया कैम्प में इस्राइली सैनिको पर एक मिसाइल हमला कर देते हैं यहां पर एक द्रोन के जरीए IDF के जवानों पर मिसाइले और रॉकेट गिराए जाते हैं हमास ने इसका वीडियो भी जारी किया है वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक द्रोन उड़ते हुए IDF की पोजिशन पर मन राता है और उसके बाद फिर वो IDF के जवानों और टाइब के जिन्लिक करके उनके उपर रॉकेट और मिसाइले गिरा देता है और जैसे ही यह रॉकेट और मिसाइले IDF के उपर गिरते हैं वहाँ पर ताबड तोड बड़े धमाके होना शुरू हो जाते हैं उतकी होना शुरू होना शुरू है